नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube channel में। तो दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ ब्रेड से बने ब्रेड पकौड़े की एकदम ज़बरदस्त रेसिपी, जिसको हम मार्केट से भी ज़्यादा अच्छा ब्रेड पकौड़ा घर पर बनाकर तैयार करने वाले हैं। तो दोस्तों, मेरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए, आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो सबसे पहले देखिए, मैंने थोड़ा सा पानी कुकर में डालकर पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलू को बॉयल कर लिया है। फिर ये देखिए, मैंने हाई फ्लेम पर सीटियाँ पाँच से छः लगाई थी। उसके बाद अच्छे से आलू बॉयल हो गया। तो मैं सारे आलू जो बॉयल हैं उसके छिलके को उतार लूँगी। अच्छे से हम आलू के छिलकों को साफ़ कर लेंगे, ये आसानी से निकल भी जाते हैं बॉयल किए हुए आलू। तो ये देखिए, मैंने सारे आलू के छिलके उतार लिए हैं। उसके बाद मैं हाथों से आलू को मैश कर रही हूँ। देखिए, कुछ इस तरह से हम पाँच से छः आलू लिए थे और उतने में हम बहुत सारे ब्रेड पकौड़े बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए, मैं आलू को अच्छे से हाथों से मैश कर रही हूँ। उसके बाद हम इधर मैंने हरी धनिया, हरा लहसुन और थोड़ा सा हरी मिर्च कट करके रखा था। कढ़ाई मैंने रख लिया है, इसमें तीन से चार चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला। उसके बाद मैंने हरी मिर्च डाल दिया तेल में। उसके बाद हरा लहसुन देखिए मैंने तड़के में दिया और जो मैंने आलू मैश करके रखा था उसको इस तेल में डाल देंगे। और मैंने तीन से चार मिनट तक एकदम लो फ्लेम पर इस आलू को भूनेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से तेल में मैं आलू को अच्छे से भून रही हूँ। तो कुछ इस तरह से भूनने के बाद मैं थोड़ी सी हल्दी इसमें डालूँगी, थोड़ा सा लाल मिर्च, ज़्यादा मसाले हम इस आलू में नहीं डालेंगे, थोड़ा सा Chat Masala और नमक डाल दिया मैंने। तो सब थोड़ा थोड़ा ही डालना है, हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो कुछ इस तरह से देखिए मैं डालने के बाद एक से दो मिनट और इस आलू का जो है मिक्सचर उसको मैं भून रही हूँ तेल में। उसके बाद देखिए मैंने ऊपर से हरी धनिया डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये है हमारा आलू तैयार बनकर। अब चलिए हम दूसरी आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो फिर ये देखिए मैंने एक बाउल लिया, उसमें मैंने दो कप मैं वो बेसन डाला है। तो दो कप हम बेसन बेसन डालेंगे। उसके बाद हम इसका एक घोल तैयार करेंगे बेसन का। तो ये देखिए हल्दी नमक डालकर इसमें और कुछ ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ी सी हल्दी नमक डालकर हम इसका एक घोल तैयार कर लेंगे एकदम पेस्ट की तरह। इसमें कुछ भी रह नहीं जाना चाहिए, एकदम अच्छे से इसको घोल लेंगे। तो कुछ इस तरह से मैंने देखिए इसका घोल तैयार कर लिया, अच्छे से फेंट लेंगे। आप चाहे तो हाथों को धुलकर हाथों से भी इसको इसको अच्छे से फेंट सकते हैं। उसके बाद मैंने थोड़ी सी धनिया इसमें डाल दी और ये देखिए हमारा एकदम घोल तैयार है। उसके बाद चलिए हम आगे का प्रोसेस करते हैं। मैंने पाँच से छः ब्रेड लिया है इस ब्रेड पकौड़ों को बनाने के लिए। उधर हमारा आलू भी ठंडा हो चुका है। तो देखिए कुछ इस तरह से हम ब्रेड के ऊपर आलू को लगाकर दूसरी तरफ से ब्रेड लगा देंगे और आसानी से इस तरह से ये बन जाएगा। तो कुछ इस तरह से मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। देखिए एक तरफ ब्रेड पे मैंने आलू लगाया और दूसरा ब्रेड मैंने सादा ही चिपका दिया। तो देखिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आसान है इस तरह से ब्रेड पकौड़ा बनाना।
तो आप भी मेरे तरीके से एक बार ये ज़रूर रेसिपी ट्राई करिए, आपके फैमिली आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा ये रेसिपी पसंद आने वाली है। ये ब्रेड पकौड़ा बहुत ही अच्छा लगता है इस तरह से और झटपट आसानी से बन जाता है बहुत कम चीज़ों में। तो ये देखिए मैंने ट्रायंगल में ब्रेड को कट कर दिया, दो टुकड़ों में मैंने इसको कट कर दिया। फिर चलिए हम इस ब्रेड पकौड़ों को एक प्लेट में ले लेते हैं। उसके बाद तलने की प्रोसेस में चलते हैं। ब्रेड पकौड़ों को तलना है हमें, तो मैंने देखिए कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दिया है। आप चाहे तो तेल घी किसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप तेल या रिफाइंड में ही इसको वो करेंगे तलिए। तो ये देखिए मैंने घोल में डिप किया एक बेसन वो ब्रेड को डिप करने के बाद फिर ये देखिए मैं दो एक एक साथ तलूँगी। तो ये देखिए मैंने दो डाल दिया और अच्छे से उलट पलट कर एकदम गैस का फ्लेम मैंने लो किया है। एकदम हाई फ्लेम पर नहीं तलेंगे, नहीं तो ये ब्रेड अच्छे से हो नहीं पाएगा और जल जाएगा। तो ये देखिए लो फ्लेम पर ही मैंने उलट पलट कर अच्छे से दो दो ब्रेड करके, आप चाहे तो एक साथ तीन ब्रेड भी तल सकते हैं, जगह काफ़ी है, लेकिन मैं दो ही ब्रेड तल रही हूँ। तो इस तरह से हमारा देखिए ब्रेड तल चुका है। तो ये देखिए अब हमारा हो चुका है ब्रेड, तो इसको हम निकाल लेते हैं। तो इस तरह से दोस्तों बहुत ही ज़्यादा टेस्टी इस तरह से हम ब्रेड पकौड़े बना लेते हैं घर पे। तो अगर मेरी रेसिपी आपको थोड़ी भी पसंद आती हो तो प्लीज़ गाइस मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर ये देखिए मैंने इसको निकाल लिया और मैं दूसरा बैच भी वो तल के आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए मैंने फिर से वापस से उसी घोल में इस ब्रेड को डीप किया और इस तरह से तेल में मैं तल लेती हूँ। तो वही प्रोसेस हम फिर से करने वाले हैं। ये देखिए उलट पलट कर हम दोनों तरफ से ब्रेड को अच्छे से, तो दूसरा बैच भी मैं इस तरह से तैयार कर रही हूँ तल कर। तो ये देखिए मैंने दोनों तरफ से अच्छे से ब्रेड को तल दिया है। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ब्रेड पकौड़े बनने वाले हैं गाइस, यकीन मानिए। तो ये देखिए हमारा दूसरा बैच भी तैयार है, तो मैं इसको भी अब निकाल लेती हूँ। तो कुछ इस तरह से अब हमारा ब्रेड पकौड़ा एकदम अच्छे से एकदम क्रिस्पी बनता है और बहुत ही ज़्यादा खाने में अच्छा लगता है। तो देखिए मैंने ब्रेड पकौड़ों को कितने अच्छे तरीक़ों से बनाकर तैयार किया और बहुत ही आसानी से कम चीज़ों से हम ब्रेड पकौड़े घर पर बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर मेरी रेसिपी थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए।